नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और ईश्वर की कृपा से मैं भी बहुत अच्छी हूँ। दिवाली का त्यौहार पास में है और तरह तरह के आइडिया दिमाग में चलते रहते हैं कि घर को कैसे सजाया जाए। पेंट तो मैंने करवा लिया, लेकिन उसके बाद मुझे घर सजाने का कोई आइडिया नहीं और मेरा सबसे अच्छा दोस्त बना यूट्यूब। यूट्यूब में सबकी वीडियो देख देख के मुझे लगता था कि बहुत पैसा खर्च होता होगा, ये सामान ख़रीदो, वो सामान ख़रीदो, लेकिन कभी-कभी ऐसे वीडियोस आ जाते हैं जिसमें आपका एक भी पैसा खर्च नहीं होता और घर बहुत सुंदर लगता है। ऐसे ही यूट्यूब की वीडियोस देखते देखते मेरे दिमाग में भी आइडिया आया। मेरे पास ये एक एसी की रजाई पड़ी थी। जब एसी चलाते हैं तो हल्की सी ये रजाई, मेरे को इसका डिज़ाइन इतना सुंदर लगा तो बजाय सोफ़ा कवर ख़रीदने के मैंने एक एक्सपेरिमेंट के तौर पर इसको सोफ़े पे बिछाया। ये दोनों साइड से बहुत सुंदर डिज़ाइन है। तो एक जो डिज़ाइन था वो तो मैंने सोफ़े के ऊपर बिछाया और फिर उसी रजाई को पलट के उसकी बैक साइड बना दी और दोनों तरफ बड़े-बड़े कुशन लगा दिए। पर्सनली मुझे ये डिज़ाइन बहुत अच्छा लगा। एक तो मेरे सोफ़ा कवर के पैसे भी बच गए और ये आइडिया मुझे इतना अच्छा लगा कि दिवाली पे सब इतना रंगीन रंगीन लगेगा। और उसके बाद जो सोफ़े के सामने का कॉफ़ी टेबल है उसको मैंने इस तरह से डेकोरेट किया। ये मैंने गोल्डन कलर का रनर बिछाया इसके ऊपर, जो कि देखने में बहुत खूबसूरत लग रहा है। और इसके बाद मैंने ये एक प्लेट जो कि मैं चंडीगढ़ से रॉक गार्डन से लाई थी उसको डेकोरेट किया। इस तरह में ये टेबल अच्छा लग रहा था। अगर आप चाहें तो आप ये कैंडल स्टैंड रखकर उस पर फ्लावर पॉट छोटा सा रख सकते हैं या फिर खाली ऐसी कैंडल भी रख सकते हैं जिससे कि कमरे में बहुत अच्छी खुशबू आए। तो ये कुछ आइडियाज़ थे जो कि बिना एक भी पैसा खर्च किए जो मेरे घर में चीज़ें थीं उनसे मैंने डेकोरेट किया। अगर आपको ये पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करना और मुझे थोड़ा सा बताना कि ये आइडिया कैसा है, क्योंकि मेरे को बिल्कुल भी घर डेकोरेट करने का आइडिया नहीं था। लेकिन अभी जब से घर पेंट कराया है मेरे दिमाग में उथल-पुथल मची रहती थी कि कैसे मैं त्योहारों पर अपना घर सजाऊं। साथियों, मेरा ये छोटा सा प्रयास घर सजाने का आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नहीं अच्छा लगा तो सुझाव दीजिए।